कल गौरी ने अपने पढ़ाई लिखाई को लेकर के एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा था। सवाल कुछ ऐसा था कि क्यों किसी subject में कुछ बच्चे तो बहुत तेज़ हो जाते हैं और बेचारे बाकी <laughs> पीछे लथड़ते रहते हैं, स्लो मोशन में चलते रहते हैं। मतलब क्या अपने brain को डेवलप करने का, इंटेलिजेंट बनाने का, एफिशिएंट बनाने का कोई ऐसा तरीका है जो एक बार सीख लिया जाए तो ज़िंदगी भर के लिए निपट जाएगा काम? मेरा नाम है डॉक्टर ashish shukla. पढ़ाई से मैंने M B B S M D किया है, लेकिन मैं अपने आप को सच पूछे तो मानता हूँ एक स्टूडेंट। स्टूडेंट किस चीज़ का? लाइफ का, SPIRITUALITY का, और जो कुछ भी मैं सीख रहा हूँ मुझे लगता है आगे आने वाली जनरेशन्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बट मुझे कुछ मिला है, बीस पच्चीस साल पहले कुछ मिला, और उसकी वजह से ही जो आप चाहती हैं वो मेरे साथ हुआ। आप क्या चाहती हैं? आप एक subject में स्ट्रगल कर रही हैं, मैथ्स में, इंग्लिश है, कोई भी subject है, उसमें बहुत अच्छा होना चाहती हैं। ऐसा कुछ मेरे साथ हुआ तो, और ये एक चीज़ में नहीं हुआ, ये मेरे रिलेशनशिप में ट्रमेंडस यू टर्न आया, मेरे फाइनेंस में आया, और सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट मेरे इंटरनल स्टेट में आया, जिसको आप Spiritual स्टेट कह सकते हैं। क्या चीज़ है, किसकी वजह से हमारा brain पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो सकता है? क्या लगता है आपको? किसी subject को सीखना है, कुछ जानना है, आपको क्या लगता है बच्चों की brain की कैपेसिटी में इम्प्रूवमेंट कैसे आता है या आ सकता है? पहले हमारे सब्सक्राइबर्स को बताइए आप कौन हैं, थोड़ा सा बताइए, बिकॉज आपकी बातों में ऑथेंटिसिटी क्यों है, क्यों कोई आपकी बात माने? नमस्ते दोस्तों,
नमस्ते, तो मेरा नाम अमन है और मैं इस वक्त एस ए पी लैब्स इंडिया में सॉफ्टवेयर डेवलपर हूँ। इस समय मैं एम टेक कर रहा हूँ बिट्स पिलानी से।
जितने भी बच्चों से मैं मिला हूँ पिछले ऑलमोस्ट छः सात सालों में, अमन एक आउटलायर की तरह निकल के आए हैं। जिस तरह से अमन की सबसे बड़ी खासियत है, he is interested to learn. जो फील्ड में है आप, मैं बहुत से सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को जानता हूँ जो ऑलरेडी दस-दस साल, पंद्रह-पंद्रह साल तक जॉब कर चुके हैं, बट उनका काम ये है कि अच्छी सैलरी मिल रही है और किसी तरह से कोई धंधा पानी चालू कर दें ताकि जल्दी से जल्दी जॉब छोड़ के निकल जाए। तो आपके हिसाब से आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन कैसे आया?
इम्पोर्टेंस ऑफ दैट डिग्री या इम्पोर्टेंस ऑफ दैट दिस जो तुम पढ़ रहे हो, बाई चांस डिग्री नहीं मिलती है लेकिन जो तुम पढ़ रहे हो ना उसका इम्पोर्टेंस आगे देखो कि तुम कितना चेंज ला सकते हो और उससे तुम्हारी लाइफ में कितना चेंज आ सकता है। उसकी इम्पोर्टेंस पता चल जाएगी तो खुद ही सब आगे आगे होने लगेगा, हमें ऐसा लगता है।
एक्चुअली मुझे क्या लगता है, आपकी बात में मैं हंड्रेड परसेंट अग्री करता हूँ। थोड़ा सा मैं और ऐड करना चाहता हूँ।
Something called as neuroplasticity. जानते हैं क्या है न्यूरोप्लास्टिसिटी? न्यूरो जानते हैं? प्लास्टिसिटी मतलब हमारा brain एक ऐसा ऐसा बना हुआ है, और ये जो जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये पिछले 20 सालों में सबसे ज़्यादा आई है। इसके पहले हम डॉक्टर्स और न्यूरो साइंटिस्ट जिस चीज़ को मानते थे, अब पूरी तरह से वो बदल गया है। हम लोग पहले मानते थे कि एक बच्चा जब एडोलेसेंस हो जाता है, मतलब आप लोगों की उम्र में पहुंच जाता है, टीन एज हो जाता है, थोड़ा सा और ऊपर हो जाता है, अठारह उन्नीस साल, उसका brain पूरी तरह से डेवलप हो चुका है। तो कोई बच्चा अगर यंग एज में इंटेलिजेंट है तो होगा, उसके अलावा नहीं हो सकता, ऐसा माना जाता था, ऐसा स्कूल में टीचर्स भी मानते थे। लेकिन अब ये समझ में आया है कि brain ऐसा नहीं है कि पहले ये भी मानते थे कि जो भी ट्रांसफॉर्मेशन एक उम्र के बाद आता है वो केवल और केवल नेगेटिव आता है। मतलब अगर किसी को एक्सीडेंट हो गया, किसी को brain में स्ट्रोक हो गया, तो उसका brain का सेल्स ख़त्म हो जाता है, बस यही मानते थे। लेकिन अब because of techniques like M R I and functional M R I, और ख़ास तौर से जो पेशेंट्स रहे और स्ट्रोक के पेशेंट्स हुए, उनको देख करके एक नई खोज हुई है न्यूरोप्लास्टिसिटी के बारे में। वो मैं चाहता हूँ आप इसको अच्छे से समझ जाएं। ऐसे यही आप शायद थोड़ा बहुत कल बोलने की कोशिश करी थी, माइलिन शीथ, माइलिन शीथ करके। देखिए, हमारा जो brain सीखता है ना, वो तीन तरीके से सीखता है। सबसे पहला है केमिकल तरीके से। जब भी आप कुछ पढ़ते हैं तो न्यूरॉन्स के बीच में केमिकल्स का ट्रांसफॉर्मेशन होता है। ये ऐसे होता है जैसे कि यहाँ से मैंने आपको कुछ सामान दिया और आप लेके चले गए, फिर आपको और सामान चाहिए तो फिर मैंने अपने दराज में से पैसे निकाले, आपको दिए। या आप स्कूल पढ़ते हैं तो मैं आकर के आपको टिफ़िन देता हूँ, आप और खाना खा रहे हैं तो मैं और टिफ़िन देता हूँ, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक। और ये हेल्प करता है इन शॉर्ट टर्म मेमोरी। सबसे पहला तरीका है brain का सीखने का केमिकल्स। तो जितनी देर तक आप कोई वीडियो देखते हैं, आप कुछ पढ़ते हैं, आप कुछ रिवाइज करते हैं, तो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी इंप्रूव होती है। लेकिन इसके अंदर एक चक्कर है। हमारी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है वो पढ़ाई लिखाई में तो हेल्प करती है, बट वो ज़्यादा हेल्प करती है मोटर एक्टिविटीज़ में। मतलब एक ड्राइवर, एक स्पोर्ट्समैन या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी जब करते हैं तो उसमें जब आपकी मेमोरी क्रिएट होती है उस एक्टिविटी को करते करते, तो वो एक्टिविटी आप भूलते बड़ी मुश्किल से हैं। अगर किसी चीज़ को आपने दो बार, चार बार, दस बार कर लिया फिजिकल एक्टिविटी को, तो उसको भूलना मुश्किल होगा। इसीलिए मैं देखता हूँ आसपास में जितने भी बच्चे हैं एक लेवल तक एक करियर में सेट हो जाते हैं, क्योंकि उसमें brain जिसको हम कहते हैं ना ग्रे मैटर या डिसीजन मेकिंग या डीप थिंकिंग, उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके लिए मोटर स्किल चाहिए, चाहे कोई कहीं एक्सरे का टेक्नीशियन हो या कोई ड्राइवर हो या कोई कुक हो या कोई भी काम हो जिसको आप कर करके कर करके सीख सकते हैं, वो करना आसान होता है और ज़्यादातर लोग करना चाहते हैं। लेकिन इसके बाद का स्टेप थोड़ा मुश्किल है।
हमारा brain जो और गहरी चीज़ें सीखता है वो सीखता है थ्रू स्ट्रक्चरल चेंज। क्या चेंज? स्ट्रक्चरल, जो स्टीव जॉब्स ने किया अपने। स्टीव जॉब्स जब शायद दोबारा आए, जब मैकबुक बनाने की बात आई, तब उन्होंने क्या किया, अपना अलग डिपार्टमेंट बना लिया। ऐसे हमारा brain क्या करता है, जब उसको दिखाई देता है यार शॉर्ट टर्म में मेमोरी तो क्रिएट हो रही है केमिकल्स में, लेकिन जब उसको किसी चीज़ को बहुत अच्छे से सीखना है और आप बार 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 प्रैक्टिस कर रहे हो और आप छोड़ ही नहीं रहे हो, तो brain को लगता है बॉस एक अलग डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा। तो आपका brain में न्यूरॉन्स का डेवलपमेंट होना शुरू हो जाता है। शुरू में क्या होता है, केवल केमिकल्स, केमिकल्स और केमिकल्स, लेकिन जब देखता है खाली केमिकल से काम नहीं बनेगा तो हाईवेज बनाना शुरू करता है। जैसे किसी शहर को अगर आपको डेवलप करना है तो पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ता है, तो ऐसे ही brain इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू कर देता है। लेकिन कब? जब आप उस एक्टिविटी को और ज़्यादा और ज़्यादा करते हो। अब आप रात रात भर बैठ करके कोडिंग सीख रहे हो, कर रहे हो, उसी के वीडियोस देख रहे हो, उसी की बातें कर रहे हो, उसी की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, तो आपके brain में जो कोडिंग के सेल्स होंगे, न्यूरॉन्स होंगे, वो मुझसे कहीं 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 ज़्यादा होंगे। एक अंधा आदमी चूंकि वो ब्रेल को study करता है तो उसके brain में टैक्टाइल पोर्शन जो जिसको टच बोलते हैं वो ज़्यादा डेवलप होगा। इसका क्या मतलब है समझे? इसका मतलब ये है कि कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर आप ये डिसाइड कर लेते हैं बॉस ये मुझे करना है, मुझे चाहिए, डिसाइड की बात भी नहीं है, आपको अच्छा लगता है, आपको, आपको ये भी लगता है कि बॉस अब मुझे अपने brain के अंदर में बिल्डिंग्स खड़ी करनी है उसकी। जैसे आपने क्वेश्चन पूछा था कल, इक्विटी के बारे में पूछा था, इक्विटी क्या होती है, तो इक्विटी आप एक वर्ड से आंसर दे सकते हैं। लेकिन मैंने देखा है जब मुझे डिसीजन मेकिंग के कोर्स में घुसना था, जैसे अभी हम लोग पढ़ रहे थे, एक मिस्टर जॉन वॉकर करके एक डायरेक्टर है। अब जॉन वॉकर का केमिकल रिलीज हुआ मेरे brain में जब मैंने वो बोला, लेकिन अगर उसकी बिल्डिंग बनानी होगी तो मुझे जॉन वॉकर की शक्ल देखनी है। तो मैं जब किसी की फ़ोटो देखता हूँ, विकिपीडिया की पेज पढ़ता हूँ, और फिर भी मुझे लगता है कि नहीं मुझे और समझना है, तो उस पूरे प्रोसेस में मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने brain में स्ट्रक्चरल चेंज कर रहा हूँ। लेकिन एक इससे भी हायर लेवल ऑफ लर्निंग आती है, थर्ड लेयर, और वो है फंक्शनल चेंज। हमारे brain में एक थर्ड तरीका है brain का सीखने का, और वो है फंक्शनल। क्या होता है फंक्शनल? ये थोड़ा सा मुश्किल होगा समझने में। हमारा brain ये देखता है बॉस ये जो बंदा है ना, ये गिव अप नहीं कर रहा है, ये बहुत ज़्यादा डांस कर रहा है, या बहुत ज़्यादा कंप्यूटर की कोडिंग कर रहा है, या बहुत ज़्यादा ही ज्वेलरी बना रहा है, या बहुत ज़्यादा वीडियो बना रहा है। तो कुछ कुछ एरियाज़ को वो ज़्यादा एक्साइटेबल बना देता है। मतलब ज़रा सा उसको केमिकल मिला और ज़रा सा कुछ क्लू मिला तो खट करके एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे मैं रोड पे जा रहा हूँ, और कहीं पर मुझे कृष्णमूर्ति वर्ड दिखाई दे जाए तो मेरी आंखें चमक जाती हैं। किसी को ना दिखाई दे, मुझे दिखाई दे जाएगा। तो ये क्या है? brain की एक्साइटेबिलिटी बढ़ गई, brain की फंक्शन उस एक्टिविटी के लिए बढ़ गया। और खाली इतना ही नहीं, brain को ये भी दिखता है कि हो सकता है, जैसे अभी मैं RIMPY को बता रहा था, जब हम लोग रमन आश्रम गए थे तो रमन आश्रम जाने का प्लान नहीं था। मुझे क्या आया था, एक सपना आया था कि एक कैंपस होना चाहिए सौ एकड़ का, वहाँ पर लोग आकर के रह सकें, और इस तरह की चीज़ें मेरे सपने में आई। और उस सपने से हम लोगों ने दिन में अपने वीडियोस में जो भी पढ़ा लिखा था, और फिर पता है RIMPY क्या बोलती हैं, RIMPY बोलती हैं हम लोग ऑरोविले जाएंगे। मैंने कहा था ऑरोविले ऐसे ही बड़ा सा कैंपस, मेरे दिमाग में ये था कि ऑरोविले सबसे बड़ा कैंपस है Spiritual प्लेस, तो अगर हंड्रेड एकड़ का कैंपस बनाना है, कृष्णमूर्ति फाउंडेशन देखा है तो चलो ऑरोविले देख के आते हैं। लेकिन RIMPY कहती हैं कि मैंने देखा था तुम एक दिन RAMANA MAHARISHI का वेबसाइट सर्च कर रहे थे, और ये अभी की बात नहीं है, ये बात है शायद साल दो साल तीन साल पहले की बात है, जब शक्ति जी हमारे घर पे रहते थे तब की बात है। तो वो डीप और फार ऑफ मेमोरी अब जाकर के ट्रिगर हो गई और RIMPY ने उसको डिसीजन लेना शुरू कर दिया कि हम वहाँ जाएंगे। और RIMPY का brain बहुत ज़्यादा ही एक्साइटेबल है किस चीज़ से? ट्रैवल से। तो पॉइंट क्या है कि हमारा brain पहले शुरू शुरू में जब आप किताबें पढ़ोगी तो क्या करेगा, थोड़ा बहुत केमिकल से, ज़रिए स्कूल में नहीं वो पंडित जी कुछ छिड़क देते हैं, पूजा पाठ करते हैं, गंगा जल फेंक देते हैं, पवित्र हो गया। लेकिन brain को लगता है नहीं ये बंदी तो छोड़ेगी नहीं, तब वो स्ट्रक्चर डेवलप करेगा। लेकिन वो कब करेगा? जब आप प्रैक्टिस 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 करते रहोगे पागलों की तरह तब। और जब लगता है नहीं यार प्रैक्टिस करते करते brain को लगा तब अभी भी ये बंदी छोड़ नहीं रही है, तब वो आपके brain की एक्साइटेबिलिटी बढ़ा देता है। तभी ऐसा होता है कि आप एक किताब खोलते हो और उसको एक लाइन पढ़ते हो और आप चले जाते हो समाधि में। लेकिन ये सारी बातें पता है थियरी हो जाती है अगर आप अपने brain की एक्साइटेबिलिटी नहीं देखते हो। और लर्निंग कभी भी कोई और नहीं दे सकता। इसीलिए मुझे लगता है कि अगर कोई बच्चा स्कूल में है और उसको टीचर टॉर्चर कर रहा है, जो कुछ भी कर रहा है, आप लोगों को मैं स्कूल भेजता हूँ, कॉलेज भेज रहा हूँ, लेकिन जिस दिन आपको लगता है नहीं पापा आज मेरा दिन वेस्ट हो जाएगा, मुझे अपना काम घर पे रहकर करना है, मुझे सोना है, मुझे खाना बनाना है, मुझे टीवी देखना है, मुझे जो कुछ भी करना है, take complete control of your own life. बीमारी में कहा जाता है अगर आप दवाई खा लीजिए ठीक नहीं होंगे, you have to take rest. Rest is a medicine, rest is not just rest. अब नई थियरी आई है कि जितना आराम करते हैं उतना ही brain आपका बॉडी को हील करता है। मैं यही कहता हूं आपके लर्निंग के लिए कि जितना आप सीखना चाहते हैं, it has to be all in your control. अगर उस टीचर ने बोल दिया, अगर मेरी जगह वो टीचर अब बोले तो मैं बाद में जाके मैम से प्यार से कहूँगा कि मैम फेल तो मैं हो जाऊँगा लेकिन ज़िंदगी में फेल नहीं होऊंगा मैडम।
क्योंकि मैं जाकर के आपके हिसाब से मैं जल्दी नहीं सीख पाऊँगा, लेकिन अपने हिसाब से तो मैं सीख ही लूँगा। ठीक है, भले वो सोचें कि ज़्यादा ज्ञान दे रहा है, लेकिन दोस्तों ऐसे ही कुछ लोग हैं जो लोग आइंस्टीन बने हैं, कुछ लोग RAMANA बने हैं। तो आप लोग बताइएगा कि इस वीडियो से आपको कुछ समझ में आया, कुछ सीखा आपने या नहीं। हर एक, हर एक बंदे के कमेंट को मैं पढ़ता हूँ। और इसके अलावा क्या और करना होता है यूट्यूब में,
सब्सक्राइब करना होता है, बेल आइकन दबाना होता है।
उससे क्या होता है?
अगर आप बेल आइकन दबा दोगे तो बड़े पापा की कोई भी जब वीडियो आएगी तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जाएगी।
प्लस अगर आप लाइक करते हैं तो यूट्यूब के लिए वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, फिर वो और लोगों को दिखाता है, शेयर करता है, और आप भी शेयर कर सकते हैं अपने ग्रुप्स में। ठीक है, courses की जानकारी के लिए नीचे व्हाट्सएप है, उस पर कनेक्ट कर लीजिए। courses करने से पता है क्या होगा ना, आपके brain का स्ट्रक्चर डेवलप होगा उन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में। बाकी कल बात करते हैं। Thank you, नमस्कार। SPIRITUALITY के लिए ZENOGA BASIC ADVANCE COURSE, Business के लिए WBX, decision making के लिए BDM, Relationship के लिए LIMITLESS, Brahmcharya के लिए SPMT है, और Parenting का जो कोर्स है उसका नाम है SPPT। ये सारे courses एक साथ ज्वाइन करते हैं तो आपको HAVY DISCOUNT मिलता है। Thank you so much.